Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोग का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग intelligence bureau के security assistant या executive का जो एग्जाम 2018 में हुआ था उसके result को लेकर बात करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। देखिए, result की घोषणा अभी किसी भी तरह से ऑफिशियली नहीं की गई है। वेबसाइट पर कहीं पर भी ये चीज़ नहीं लिखा हुआ है कि result जो है वो कब आएगा, लेकिन एक अनुमान जो है वो हर कोई लगाता है। तो यहाँ पर इस जो एग्ज़ाम का पूरा प्रोसेस था, जिस तरह से एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया और रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस पिछले कई सालों में IB की तरफ से होता आया है, तो उसको ध्यान में रखते हुए या फिर बाकी एजेंसी जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराती हैं जैसे एसएससी है या फिर रेलवे है, इन सभी को देखते हुए आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि result कब आ सकता है। एक खास बात यहाँ पर है कि आप सभी ने एग्ज़ाम जो है वो 17 फरवरी 2019 को दिया था और इसके बाद यहाँ पर आपको जो टाइम हो चुका है लगभग यहाँ पर 2.5 महीना आपका टाइम लगभग हो चुका है। 17 फरवरी के बाद 17 मई को जो 17 मई को आप सभी के लिए यहाँ पर 3 महीना हो जाएगा। तो मिनिमम टाइम जो देखिए, ये एक खास बात है कि ऑफलाइन एग्ज़ाम हुआ था। अगर ऑनलाइन एग्ज़ाम होता तो आंसर्स निकालना, जो कि आपके मार्क्स निकालना बहुत आसान होता है, क्योंकि सब कुछ वो सिस्टमेटिक होता है, ऑटोमेटिक होता है सॉफ्टवेयर के थ्रू। लेकिन आप सभी ने ऑफलाइन पेपर दिया है, इसमें OMR sheet आपने फिल की है, तो वहाँ पर जो है वहाँ भी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल होता है OMR scan करने के लिए, लेकिन वो थोड़ा सा प्रोसेस जो है डिफ़िकल्ट होता है ऑनलाइन के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट चीज़ और है कि आप सभी ने 17 फरवरी को एग्ज़ाम दिया था, लेकिन कुछ सेंटर्स जैसे कि जम्मू कश्मीर के जो एग्ज़ाम थे वो पोस्टपोन्ड हुए थे और 31 मार्च 2019 को उनका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था। तो उसके लिए जो टाइम है उसका भी थोड़ा सा टाइम लगेगा उसको प्रोसेस करने में। अगर मैं मान के चलूँ कि आप सभी का जिन्होंने 17 फरवरी को एग्ज़ाम दिया था उन सभी के अगर क्वेश्चन जो OMR sheet है वो अगर उसका सारा प्रोसेस हो चुका है, तब भी आप लोगों के लिए जो जम्मू कश्मीर वाले कैंडिडेट हैं उनका अभी प्रोसेस बाकी है। अगर उनका बाकी है और बीच में इलेक्शंस भी चल रहे हैं तो इलेक्शन की वजह से वो और भी एक काम है जो डिले होगा इसमें। तो मैं मानता हूँ ऐसा कि मई का जो पूरा महीना है, 17 मई को तो 3 महीना हो जाता है उस एग्ज़ाम को कंडक्ट करते हुए, लेकिन 17 मई के बाद आप पूरे मई को छोड़ दीजिए, क्योंकि 23 मई को जो है वो नई गिनती होगी और उसके बाद सरकार का गठन होगा। कौन सी सरकार आएगी ये किसी को नहीं पता है, लेकिन फिर भी आप इसको मान के चलिए कि पूरा मई का महीना आप इसको छोड़ दीजिए। मई महीने तक result आने की संभावना नहीं है, क्योंकि पेपर जो है वो ऑफलाइन मोड का था। तो इसीलिए यहाँ पर मेरा अनुमान यहाँ पर है जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ उसके हिसाब से जून के मिड में, जून जो मिड होगा यानी 10 से 15 मान लीजिए, 10 से 15 या 10 से 20 जून के अंदर result आने का संभावना है security assistant IB के अंदर जो वैकेंसीज आई थी। तो इस चीज़ को आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you so much. आप सभी लोग का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।